नमस्कार, allahabad university में बीए का जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है उसमें टोटल 150 150 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इन 150 क्वेश्चंस के लिए आपको दो घंटे का समय दिया जाता है और 150 जो भी आपके प्रश्न रहते हैं वो पूरे पूरे क्वेश्चंस आपके बहुविकल्पीय यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहते हैं। हर क्वेश्चन सही होने पर दो नंबर मिल जाता है आपको। इस बार कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी क्वेश्चन आप गलत कर रहे हैं तब कोई नंबर डिडक्ट नहीं किया जाएगा। अगर क्वेश्चन आप अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं तभी कोई नंबर डिडक्ट नहीं किया जाएगा। जो आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन है बेसिकली ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड से होता है, बारहवीं के स्तर के आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंट्रेंस एग्जामिनेशन में बीए के प्रोग्राम के लिए। इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक आपको चूज़ करना होता है। 25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप अगर हिंदी चूज़ कर रहे हैं तो हिंदी से, इंग्लिश चूज़ कर रहे हैं तो इंग्लिश से। जनरल अवेयरनेस के 25 क्वेश्चंस होते हैं। जीए में कुछ भी हो सकता है या यूँ कहें कि बहुत कुछ हो सकता है। आपके राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री के नाम से लेकर आपके अमेरिका और ब्रिटेन की राजधानी से लेकर मतलब विश्व स्तर की सारी चीज़ें, इवन करंट अफेयर्स वगैरह, ये सारा कुछ आपका जनरल अवेयरनेस में आ जाएगा। इसके अलावा जो अगला सेक्शन है वो है जनरल मेंटल एबिलिटी टेस्ट। तो जनरल मेंटल एबिलिटी टेस्ट में आमतौर पे होता क्या है कि रीजनिंग पूछी जाती है आपसे। इसमें ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस हो सकते हैं, रीजनिंग के मतलब हर तरह के रीजनिंग के 25 क्वेश्चंस इसमें पुटअप किए जाएँगे। रही बात ये कि अगर आप इनमें से कोई से भी, अगर सारे के सारे क्वेश्चन पेपर के क्वेश्चंस हल कर ले रहे हैं तो 75 मार्क्स यानी डेढ़ सौ नंबर, 150 मार्क्स का आपका काम हो गया। लास्ट में जो चौथा नंबर है सब्जेक्ट टेस्ट, उसमें चूज़ एनी थ्री, कोई आपको तीन सब्जेक्ट्स चूज़ करने होते हैं जिससे 75 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इन तीन सब्जेक्ट्स में आप या तो सिविक्स यानी नागरिक शास्त्र, या इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र, या ज्योग्राफी यानी भूगोल, या हिस्ट्री यानी इतिहास, या लॉजिक, या संस्कृत, या उर्दू, या विजुअल आर्ट, इनमें से कोई एक चुन सकते हैं। तो आमतौर पे लोग इकोनॉमिक्स और सिविक्स ही चुनते हैं, या हिस्ट्री वगैरह जो आपको सही लगे वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा। जैसे आपने इकोनॉमिक्स चूज़ की तो इकोनॉमिक्स से 25 क्वेश्चंस, इकोनॉमी, ज्योग्राफी और हिस्ट्री अगर आपने ये तीन चूज़ की है तो इन तीनों से 25, 25, 25 क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। इकोनॉमिक्स से 25, ज्योग्राफी से, हिस्ट्री से, तो वो आपको वही एंट्रेंस एग्जामिनेशन के समय ही चूज़ कर लेना होगा। और महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको समय मिलता है दो घंटे का यानी 120 मिनट का, और क्वेश्चंस रहते हैं 150। तो एक प्रश्न पे आपको एक मिनट का भी समय नहीं मिल पाता है। तो इस पे विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है जो भी विद्यार्थी इस वर्ष एंट्रेंस एग्जामिनेशन देंगे कि आपको कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं इस बार हो रही है। तो इसमें जो आपका प्लस पॉइंट है वो ये है कि आपको जिस क्वेश्चन में कन्फ्यूज़न भी हो, जैसे आपके पास कोई ऐसा क्वेश्चन आया जिसमें आपको दो ऑप्शंस में कन्फ्यूज़न है और आपको लग रहा है कि इन्हीं दोनों में से कोई उत्तर होगा, बाकी दो तो उत्तर बिल्कुल नहीं होंगे, तो ऐसे क्वेश्चंस को आप इस बार छोड़िएगा मत, उसको अटेम्प्ट जरूर करिएगा, क्योंकि अब तक जो भी गाइडलाइन आई है उसमें निगेटिव मार्किंग के बारे में कुछ नहीं लिखा गया है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक लाइन इसमें लिखी हुई है प्रॉस्पेक्टस में कि निगेटिव मार्किंग इस बार नहीं होनी है। ये देखिए गाइडलाइंस में 10 नंबर का पॉइंट देखिए, there is no negative marking ये दिया हुआ है। मैं आपको अब फिर से उसी सिलेबस पे ले चलता हूँ और महत्वपूर्ण बातें आपको ये मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये हैं कि पिछले साल जो फर्स्ट कट ऑफ गई थी बीए की वो लगभग एक सौ पचासी नब्बे के आसपास गई थी जनरल की, और जो लास्ट कट ऑफ गई थी वो 140 के आसपास समथिंग गई थी। मैं एकदम एग्जैक्ट आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि ये काउंसलिंग करवानी थी उसके बाद पता चलता, लेकिन इसी के आसपास से कट ऑफ गई थी। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि अगर आप अगर आप 75 क्वेश्चंस इसमें सही सही कर ले जाते हैं तो आप भले अपने पसंदीदा सब्जेक्ट न पा पाएँ, लेकिन आप हर हाल में एडमिशन पा जाएंगे। अगर आप इसमें 100 प्लस क्वेश्चंस कर ले रहे हैं तो आपका एडमिशन हो ही जाना है। तो इसलिए आप पूरी मेहनत से इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को फोकस करें, क्योंकि अब कारण थोड़ा सा यह भी है कि सबसे लेट में इसी यूनिवर्सिटी का एंट्रेंस, अ, संभवतः होना है, क्योंकि बी एच यू ने भी डेट्स निकाल दी हैं, allahabad University ने ही अभी डेट नहीं निकाली है। तो सबसे लास्ट में एडमिशन होगा। अगर आप यहाँ एडमिशन आपका किन्हीं कारणों से नहीं हो पाता है तो और कहीं भी एडमिशन हो नहीं पाएगा। उसके लिए विशेष ध्यान देकर इसका एंट्रेंस दें। और, और बाकी जो आपके सवालों कमेंट बॉक्स में लिख जाइए। स्टे ट्यून्ड रहिए the University Connection पर। धन्यवाद, नमस्कार।